जी मैम, अपना सवाल पूछिए।
अ, मैम मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरे हार्मोनल डिसबैलेंस की प्रॉब्लम है, तो उसको सही करने के लिए क्या करना चाहिए?
जी।
मीना जी, हार्मोनल डिसऑर्डर जो होते हैं वो खुद से प्यार नहीं करने की कमी किसी वजह से होती है।
हुँ।
You can heal your life जो पुस्तक हिंदी में भी उपलब्ध है, इस पुस्तक को खरीदिए।
hmm.
इस पर 15 वीडियो pmc hindi पर परिवर्तन सीरीज के अंदर मेरे द्वारा बने हुए हैं, उनको आप आराम से आराम से देखिए। एक दिन में एक वीडियो देखिए, कॉपी पेन लेकर बैठिए और उसमें जो प्रैक्टिकल बताया जाए उनको प्रैक्टिकल को करना है। सबसे बड़ा प्रैक्टिकल उसमें है मिरर के सामने खड़े होकर बोलना, मैं खुद से प्यार करती हूँ, मैं अपने आप को स्वीकार करती हूँ, मैं अपनी शरीर की जरूरतों को, मन की जरूरतों को, अपनी भावनात्मक जरूरतों को समझती हूँ और पूरा करती हूँ। जब हम खुद से प्यार करते हैं तब हमारे सभी हार्मोन जो हैं वो बैलेंस होते हैं। तो सेल्फ लव, सेल्फ लव का अफर्मेशन ये आपको करना है, ये पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट जो है हमारे चक्रास, हमारे पास 7 ऊर्जा केंद्र हैं। मूलाधार सबसे नीचे है, फिर स्वाधिष्ठान है, मणिपुर और 7 चक्र हैं। तो मूलाधार और स्वाधिष्ठान इनको संतुलित रखने की जरूरत है। अगर मूलाधार और और स्वाधिष्ठान अगर ठीक हो तो सभी चक्र जो हैं, मतलब lower chakras physical health problem के लिए, हार्मोनल हेल्थ प्रॉब्लम के लिए ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है। थोड़ा सा हमारे थर्ड आई का भी रोल होता है, हमारा पीनियल ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड, हमारे थायराइड का भी थोड़ा रोल होता है। तो थायराइड का केयर करना है, थायराइड आपके भीतर ना हो, अपने जो थर्ड आई है इसको सोते समय हम मसाज कर लिया करें। 2 मिनट के लिए अगर हम अपने थर्ड आई का मसाज कर लें तो सोते समय, इससे हमारी नींद जो है वो गहरी आएगी और हमारा जो पीनियल ग्लैंड है वो थोड़ा स्टिमुलेट होगा। आप किसी घर में दूसरे फैमिली मेंबर से भी करवा सकते हैं। सोते समय मुख्य रूप से होता है, दिन में और किसी दूसरे समय भी कर सकते हैं। मूलाधार चक्र और स्वाधिष्ठान चक्र, नीचे इसके जो 2 चक्र हैं, इनको ठीक रखने के लिए आप दिन में 2 बार म्यूजिक meditation, खासकर राग हंसध्वनि, राग श्याम कल्याण, राग यमन, राग यमन कल्याण, इन म्यूजिक के साथ आप ध्यान में बैठेंगे या जो भी म्यूजिक आपको अच्छा लग रहा है, ये कोई म्यूजिक हमें अच्छा तभी लगता है बहुत बार जब हमारे लिए वो हीलिंग वाला होता है। तो आप यूट्यूब पर भी ढूंढ भी सकते हैं राग यमन कल्याण, राग यमन, और उनके साथ आप ध्यान में बैठिए। दिन में 2 बार ध्यान में जरूर बैठिए। किसी भी रोग को ठीक करने के लिए दिन में 2 बार या 3 बार आधे घंटे से 1 घंटे का ध्यान, 1 घंटा हो सके तो बेस्ट है।
अगर ध्यान में आप बैठते हैं तो आप एक महीने से तीन महीने के अंदर ज़रूर हील हो जाएँगे। और अगर पूरी तरह हील ना भी हुए तो हीलिंग की शुरुआत हो जाएगी, तो आपको जब फ़ायदा नज़र आने लग जाएगा, भरोसा हो जाता है, तो फिर करते चलेंगे तो पूरी तरह ठीक हो जाएँगे। तो लुई हे को पढ़िए, अफर्मेशन कीजिए और चक्रों को ठीक कीजिए।
हिना जी, आप अगर ध्यान कर रहे हैं तो जैसा कि सर ने बताया कि आपने दो बार दिन में ध्यान करना है और इस बात को आप मान के चलिए कि संगीत के साथ ध्यान करने का अपना एक अलग इम्पैक्ट होता है।
हुँ। जी। जी।
तो जब भी आपको अब मौका मिले नेक्स्ट, तो आप उस जो भी सर ने संगीत बताए हैं, जो भी राग बताए हैं, उसको आपने नोट किया होगा और उन्हीं के साथ आप अगली बार ध्यान करेंगे। आपने सवाल किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ हमारे अगले कॉलर जुड़ चुके हैं, देखते हैं उनका क्या है सवाल।